जय हिंद friends, welcome to my OPC YouTube channel study material A to Z. Artillery Nashik group C recruitment 2022। दोस्तों आर्टली के लेकर एक बड़ी अपडेट आ रही है आपके यहाँ पे। काफ़ी कैंडिडेट इस समय जो कि परेशान भी हैं और ये आपके 107 पदों पे भर्ती थी और यहाँ पे एग्ज़ाम भी अप्रैल के जो लास्ट वीक था उस ड्यूरिंग आपके एग्ज़ाम भी कंडक्ट करवा लिए गए थे और अब जो है भरपूर मात्रा में आपके एडमिट कार्ड जारी किए गए थे और अब जो है आपके लिए जो आज एग्ज़ाम स्टार्ट हो चुके हैं, एग्ज़ाम रिव्यू और एग्ज़ाम कैंसिल के बारे में काफ़ी कैंडिडेट परेशान हैं, उसी के बारे में कंप्लीट डिटेल इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। दोस्तों कोई भी अपडेट होती है सबसे पहले इसी चैनल पे आपको देखने को मिलती है, तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। दोस्तों Artillery Nashik का एग्ज़ाम आज जो कि आपका स्टार्ट हुआ है और उसी को लेकर आपके लिए नई सूचना जो कि हम पूरी तरह से डिस्कस करने वाले हैं। सो गाइस जी हमारा टेलीग्राम चैनल है जहां पे भर्ती के नोटिफिकेशन ऑफलाइन रिजल्ट आपको यहां पे मिलते रहते हैं। तो वीडियो की डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दिया है, आप सभी जुड़ जाइएगा, आप समझदार हैं। जब गाइज आप सर्च करते हैं Artillery Nashik exam review 2022, तो यहाँ पे जैसे ही सर्च करेंगे तो सबसे पहले हमारा वीडियो जो कि आप देख सकते हैं, ये हमने आपके लिए एग्ज़ाम, तो यहाँ से भी आप चेक कर सकते हो कि स्किल में क्या-क्या हुआ था, एग्ज़ाम ड्यूरिंग आपका क्या-क्या करवाया गया था, क्योंकि अब जो नए अभ्यर्थी हैं वो काफ़ी सारे नए अभ्यर्थी हैं। देख सकते हैं कि ये देखिए हमने ही वीडियो बनाई थी आप सभी के लिए, जो कि ये देख सकते हैं काफ़ी सारी वीडियो जो हैं आपके यहाँ पे Artillery Nashik के रिगार्डिंग बनी हुई हैं। तो अब यहाँ पे जो है दोस्तों आज की जो आपकी अपडेट है वो पूरी तरह से डिस्कस करते हैं। तो दोस्तों आज से आपका एग्ज़ाम स्टार्ट हुआ है, जिनका भी आज एग्ज़ाम था आप मुझे व्हाट्सअप ज़रूर करेंगे। और दोस्तों आपको मैं बताऊंगा भी आपको क्या-क्या चीज़ें जो है अभी पूछनी भी पड़ेगी, क्योंकि इसी से जो है हमें अपडेट मिलने वाला है। यहाँ पे आपको देख सकते हैं ये नंबर है व्हाट्सअप, आप यहाँ पे नोट कीजिएगा और आप अपना एग्ज़ाम रिव्यू ज़रूर दीजिएगा, क्योंकि हमें एग्ज़ाम रिव्यू काफ़ी कैंडिडेट देते हैं और इसी कारण से हमें सारी चीज़ें हम अपडेटेड रखते हैं। अब यहाँ पे बात करते हैं, सबसे पहले आपका अप्रैल के एंड वीक में दोस्तों एग्ज़ाम हुआ था और अब एग्ज़ाम हो रहे हैं। पहले आपके एडमिट कार्ड थे वो ना के बराबर आए थे, लेकिन अब की बार जो एडमिट कार्ड है वो भरपूर मात्रा में देखने को मिले हैं। एससी और एसटी वाले कैंडिडेट का तो दोस्तों आपका यहाँ पे 50 प्लस वाले का भी यहाँ पे नंबर आ चुका है, यानी दोस्तों आप समझ सकते हैं कि काफ़ी कम कट ऑफ आपकी देखने को मिली है। पर जनरल वालों के लिए तो 70 प्लस का आंकड़ा आपका रहा है दोस्तों। तो यहाँ पे आपके लिए जो बड़ी अपडेट है दोस्तों वो है आपका एग्ज़ाम क्या कैंसिल हुआ है, क्या आज एग्ज़ाम आपका हुआ है। तो दोस्तों आज जो है एग्ज़ाम बिल्कुल हुए हैं ना, आज का एग्ज़ाम आपका बिल्कुल भी कैंसिल नहीं है और ना ही आपके आगे के जितने भी एग्ज़ाम है वो कैंसिल हुए हैं।
तो आपको जो एडमिट कार्ड में जो डेट दी गई है तो उसी ड्यूरिंग दोस्तों आपका एग्ज़ाम यहाँ पे होंगे। तो आप सभी को कोई भी टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। काफ़ी कैंडिडेट परेशान है कि सर एग्ज़ाम कहीं कैंसिल तो नहीं हुआ है, हमारा पहले एग्ज़ाम हो चुका है, फिर से एडमिट कार्ड आ गया है, तो ये क्या पंगा है। हालांकि दोस्तों आपको बात करें तो देखिए आपकी जो एग्ज़ाम है वो अभी तो आपके जितने भी एडमिट कार्ड हैं वो आपके बिल्कुल जो हैं जारी किए गए हैं, उन सभी का एग्ज़ाम अब फिर से हो रहा है, लेकिन उसके रिगार्डिंग दोस्तों कोई भी अपडेट नहीं है जो आपकी अपडेट होनी थी। यानी आपके एग्ज़ाम जो प्रीवियस हुए हैं उनके रिगार्डिंग ना तो आर्टलरी ने कोई अपडेट किया है और ना ही हमें किसी स्टूडेंट ने अपडेट किया है। तो दोस्तों यहाँ पे और ना ही एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ पेपर में कोई ऐसी अपडेट आई। तो ऐसे में दोस्तों हम कैसे समझ लें कि आपका जो प्रीवियस एग्ज़ाम हुआ था वो कैंसिल हुआ है। और आप अगर पेपर देने जा रहे हैं तो आप मुझे व्हाट्सअप ज़रूर करना, और आप दोस्तों यहाँ पे पूछ भी सकते हैं कि सर जो प्रीवियस एग्ज़ाम हुए थे उनका फिर से एडमिट कार्ड आ रहा है, ये क्या सिस्टम क्या है। तो इसका पूरा पता दोस्तों वहीं से हम लगा सकते हैं। कोई ऐसा जो है इन्होंने कोई सूचना नहीं दी, अगर सूचना दी होती तो मैं आपको अपडेट कर देता। इसी कारण से मैं यहाँ पे आपके लिए कोई भी वीडियो नहीं बनाई थी। तो Artillery Nashik का एग्ज़ाम दोस्तों अब जो जितने भी एग्ज़ाम हो रहे हैं वो बिल्कुल कंटिन्यू होते रहेंगे। और अब जो प्रीवियस एग्ज़ाम हुए थे दोस्तों उनके रिगार्डिंग इन्होंने जो है कोई अपडेट नहीं की है, ना ही हमें आर्मी से कोई ऑफिशियली अपडेट मिला है। तो इसका क्या सिस्टम है कि आपका जो पहले एग्ज़ाम हुआ था उनको कैंसिल किया जाएगा, या फिर जिनका एग्ज़ाम हो गया था उनको एक बार, यानी दोस्तों जिनका यहाँ पे कम कैंडिडेट पड़ गए हों सीट के अकॉर्डिंग, तो क्या ऐसी सिचुएशन रही, अभी इसका कोई खुलासा नहीं हुआ है दोस्तों। तो ये खुलासा आप ही करके लाओगे, वहाँ पे जो भी कैंडिडेट जा रहा है तो आप पता करके आओ कि ऐसा क्यों हो रहा है कि जिनका एग्ज़ाम हो गया क्या उनको कैंसिल किया गया है या फिर गेट के बाहर कोई ऐसा नोटिस लगा हुआ है। तो आप हमें दोस्तों व्हाट्सअप करें, तभी जाकर चीज़ें बनेगी दोस्तों, ऐसे यहाँ पे कुछ भी नहीं होगा। तो आपके लिए यहाँ पे दोस्तों अपडेट हम कर देंगे, बट आपको ये सारा काम करना पड़ेगा क्योंकि एग्ज़ाम आप देने जा रहे हो तो इतना काम ज़रूर करो कि कोई ऐसी नोटिस तो नहीं चिपकाई गई है आर्टिलरी के बाहर, क्योंकि पहले जो आपके एग्ज़ाम हुए थे वहाँ पे सारे नोटिस चिपकाए गए थे, मैंने आपको शेयर भी किए थे, ऐसे बोर्ड लग जाते थे कि इसका एग्ज़ाम अब है, इनका ये है, और इनका यहाँ पे ट्रेड वाइज जो है सारे नोटिस लग जाते थे। तो आप यहाँ पे चेक भी कर सकते हैं, मैंने वो नोटिस भी आपको दिखाए थे। अब यहाँ पे एग्ज़ाम रिव्यू की बात करें तो दोस्तों आपका एग्ज़ाम हो रहा है, पहले एग्ज़ाम हो रहा है रिटन, और उसके बाद आपका देखते हैं कि पिछली बार तो आपका स्किल साथ में ही करवा लिया गया था फिजिकल, और फिजिकल में आपका यहाँ पे क्या करवाया गया था वो भी थोड़ा सा नोट करो।
यहाँ पे जो एलडीसी के कैंडिडेट थे उनसे तो टाइपिंग टेस्ट वाला जो है प्रक्रिया करवाई गई थी, यानी टाइपिंग टेस्ट ही हुआ था। और अदर जो कैंडिडेट थे उनसे दोस्तों एक तो वो वज़न वाला जो है सबसे प्यारा आपका वो रहता है, तो लगभग तीस या फोर्टी फाइव के सॉरी थर्टी फाइव जो है आपका यहाँ पे वज़न रहता है एक स्थान से दूसरे स्थान। और अगर मनमर्जी रही तो थोड़ा बहुत रेस करवा सकते हैं। और उसके अलावा दोस्तों आपका जो भी ट्रेड रिलेटेड है वो थोड़ा सा वर्क आपको देखने को मिल सकता है। तो ये सारी प्रोसेस थी एग्ज़ाम की प्रीवियस। लेकिन अब जो आपका आज एग्ज़ाम होगा तो उसका रिव्यू आप खुद देंगे तभी जो है चीज़ें बनेगी, और आप अगर सहायता करोगे तब चीज़ें दोस्तों मैं आपके लिए एग्ज़ाम रिव्यू लेकर आऊँगा। बट जिनका एग्ज़ाम जो कि दोस्तों हुआ है, और ऐसे कैंडिडेट भी मुझे मिल चुके हैं कि जिनका एग्ज़ाम हुआ है और उसका फिर से एडमिट कार्ड आ चुका है, तो तभी जो लगता है कि ये भर्ती आपके जिनके एग्ज़ाम हुए थे उनको कैंसिल किया गया है, नोटिस फिर से जो है एडमिट कार्ड निकाले गए हैं। बट इसकी आधिकारिक पुष्टि तभी होगी जब उनके द्वारा कोई अपडेट किया जाएगा। तो दोस्तों इसीलिए मैंने आपको यहाँ पे अपडेट करने की कोशिश की है कि एक एक चीज़ें आपको बताई है। तो दोस्तों जिनका एक बार मुझे ये भी व्हाट्सअप मैसेज कीजिएगा कि आपका फिर से जो है आपने पेपर दिया और उसका एडमिट कार्ड भी आया है, तो उससे जो है पता चल सकता है। और दोस्तों बिल्कुल यार ये तो आए हैं क्योंकि मुझे काफ़ी कैंडिडेट ने किया था और मैंने वेबसाइट पर भी इसको अपडेट किया था और पोस्ट काफ़ी पुरानी हो चुकी है, तो मैं उसको फिर से एक अपडेट कर दूंगा, तो आप थोड़ा सा उसको भी देख लेना। और मैंने उसमें फिजिकल के रिगार्डिंग भी अपडेट किया था। तो गाइज उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को शेयर कीजिएगा और वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करें दोस्तों, तो आपकी अपडेट मिलती रहेंगी।